हेलो दोस्तों आज फिर मैं आप लोग के लिए एक नया टुटोरियल लेकर आई हूँ ड्राइंग टुटोरियल बहुत इजी स्टैप्स हैं तो इसमें मैं आप लोग को लीफ बनाना सिखा रही हूँ कि लीफ पर शेडिंग कैसे देते हैं और साथ में उसकी शेडो भी आपको कैसे बनाना है ताकि उसका 3D एफेक्ट आपनों के लिए न जड़ाए तो सेम मैंने सबसे पहले क्या किया 0.5 mm का मैकेनिकल पैंसिल लिया जैसा मैं हमेशा लेती हूँ उसी से लाइट हैंड से मैंने लीफ को ड्रॉ किया तो देखो light hand से इसको मैंने अच्छे से draw कर लिया है और आप लोग हमेशा याद रखी मैं हमेशा बोलती हूँ कि light hand से ही draw करना है कभी भी pencil पर pressure देकर draw नहीं करना है और हमेशा mechanical pencil से ही draw करना है ठीक है और light hand से क्यों क्योंकि आपके यदि perfect drawing नहीं आती है ब्रूस्ट्रो का ये अभी 10 भी यूज़ कर रही हूँ डार्क एफेक्ट के लिए तो एक साइड से मैंने शेडिंग देना चालू किया है हलके हाथ से उसको स्ट्रोक्स दे रही हूँ बहुत ही लाइट हेंड से ठीक है डार्क प्रैसर देके बिल्कुल भी नहीं चलाना है गाई वन साइड से मैंने उपर की साइड स्ट्रोक्स दिये हैं देखिए आप लोग नीचे तक लेकर आई उसकी स्ट्रैम तक हलके हाथ से पूरे को इसको फिल कर रही हूँ मैं देखिए आप लोग प्रॉपर तरीके से उपर तक इसी तरीके से फिल करूंगी उसको side में हलका सा outline दिया है मैंने फिर जहाँ पर dark effect देना है वहाँ पर repeat करके मैं dark कर रही हूँ then अब मैं use कर रही हूँ stump का हलका सा blend करने के लिए आप लोग चाहो तो brush भी use कर सकते हो आप लोग चाहो तो stump भी use कर सकते हो मैंने यहाँ पर blending tool का use किया है then अभी मैंने लिया है mono eraser ठीक है mono eraser से जो white इसकी stems है वह मैं निकाल रही हूँ ताकि बहुत अच्छे से pointed निकल जाए और बार बार आप mono eraser को यदि आप जब भी निकालते हो white तो उपर से वह black हो जाती है इसलिए मैं छोटी छोटी चोटी बाते भी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ तो जो उपर से point आपका black हो जाता हो आप second time उसको repeat करोगे white निकालने के लिए तो आपका वो काला पन आएगा तो सबसे पहले one बार मतलब means एक time में अदि आप white निकाल रहे हो highlight कर रहे हो तो pencil का point आप थोड़ा सा पौच लिया करिए मतलब उसका काला पन अटा दीजिए फिर second time उसको फिर से करिए तो कभी भी गड़बड़ी नहीं होगी तो देखिए ये white निकालने के बाद फिर मैंने 4B pencil लिया है और उससे हलका हलका सा dark effect दे रही हूँ ताकि वो जो stamp दी है हमने बीज़ीज में highlight किया है वो थोड़ा सा उभर के दिखे इसलिए तो देखो कितना अच्छा effect आया then फिर मैं 10B यूज़ कर रही हूँ darkness के लिए बहुत light hand से pencil चला रही हूँ दोस्तों मैं और इसी तरीके से आप लोग भी करोगे ना तो कभी भी आप लोग को drawing में problem जाएगी ही नहीं जो मेरे पास इतनी आती है हमसे नहीं बन रहा है हमसे ऐसा नहीं हो रहा है आप जो procedure में बता रही हो यदि आप इसको follow करते तो definitely आप घर बैटके ही बहुत अच्छे से sketching सीख सकते हो क्योंकि अब मैं daily tutorial लेके आने वाली हूँ और अभी सिप छोटे छोटे इसी ही चीजे लेकर आऊंगे कोई बड़ा portrait बगर यदि होगा तो मैं बनाऊंगे अभी मैंने decide किया है क्योंकि गर्मियों की छुटी आने वाली हो मैं चाहती हूँ कि बच्चे इस चीज को देखें और सीखें ठीक हैं तो इसलिए मैंने चोटे चोटे टोटोरियल डालना शुरू किया अभी ताकि डेली सुभे आप लोगो मेरा एक एक टोटोरियल मिलता जाएगा और आप लोग यदि डेली इसको करते हो रिपीट अपने आपसे तो आप सीख भी जाओगे और कुछ यदि आपको नहीं आता है समझ में तो आप मेरे से कमेंट में पूछ भी सकते हो डेफिनेटली मैं reply दूंगी यदि आपको कहीं भी problem जाएगी ठीक है तो same procedure इस side भी कर रही हूँ जैसा मैने one side बनाया था same repeat इस side है उसका तो धीरे धीरे light hand से उपर की side strokes दे रही हूँ मैं फिर मैंने फिर stem का यूज किया है same procedure विल्कु जैसा एक side किया था बैसे ही दूसरी side कर रही हूँ ठीक है लेकिन इसमें देखो कितना अच्छा effect आता है थी आप बहुत light hand use करते हो कभी भी चाहे आप stem चला रहे हो चाहे brush चला रहे हो चाहे pencil चला रहे हो आप light hand ही use करोगे repeat कर करके dark करोगे तो Sam देखो mono eraser से फिर मैंने highlight किया है और फिर मैं pencil लूँगी और यह जो dust आती है dust को मैंने हमेशा बताया eraser की dust रहती है उसको आपको make up बाला जो brush रहता है उससे ही हटाना है कभी भी हाथ से नहीं हटाना है क्योंकि हमारे shade खराब हो जाते है ठीक है अभी फिर से थोड़ा सा 3D effect देने के लिए मैंने 4B pencil यूज़ कर रही हूँ ताकि वो जो stem निकाली है हमने उसकी बीच वीच में से वो उभर के दिखें तो देखो कितना अच्छा effect आ रहा है अभी भी सेम थोड़ा सा darkness जहां जहां देनी है हलके हाथ से repeat कर रही हूँ तो वो dark effect भी आता जा रहा है अभी मैं इसकी shadow बना रही हूँ 4B pencil से बना रही हूँ यदि आपसे 4B pencil इतना light नहीं चलती है तो आप 2B भी यूज कर सकते हो ठीक है तो 2B से भी आप कर सकते हो मैं 4B से करें क्योंकि मेरे से बहुत light end से चल जाता है pencil तो एक सा outline जैसा उसका shadow नहीं देना है हमको एक सा ही blend करके उपर तक जितना हमने shadow portion बनाया है ताकि हमारा जो leaf है वो 3D effect देने लगे क्योंकि shadow बनेगी ना तब ही उसका 3D effect आएगा guys तो देखिए कितने अच्छे से अच्छा जब भी leaf जहां पर end हो रही जैसे आभी आप देखिए मैं वहां पर dark कर रही हूं तो dark to light आएगा shadow में आप देखिए आप लोगों को पसंद आ रहा हो ना तो please यार वो जो बटन दिख रहा है ना subscribe वाला वो दबा दीजिए हम लोग इतनी मैनत करते हैं हमको अच्छा लगता है कि यदि आप लोग like, share, comment करें और हमारे channel को subscribe कर लें तो जो भी नए हैं तो please subscribe कर लीजिए आपको ऐसे tutorial मिलते रहेंगे मेरे manjus creation वाले channel पर तो guys देखिए ये leaf अमारी बनकर विलकुल तयार हो चुकी है बस थोड़ा थोड़ा सा dark effect जहां बचा हुआ है बस वो ही मैं उसमें effect दे रही हूं guys तो आज के लिए इतना ही next tutorial में मैं बहुत जल्दी आऊंगी next नया कुछ और बस initial वाली चीजे ही मैं अभी आप लोग को सिखाऊंगी जादर depth वाली नहीं सिखाऊंगी ताकि आप लोग का basic एदी के लिए रोगा तो इसके बाद बड़ी चीजे हम लोग start करेंगे तो के बाई ओल फ्यू नेक्स ब्लोग में मिल